चलिए आज हम देखेंगे उत्तराखंड इतिहास से जुड़ी हुई सीरीज, टेस्ट सीरीज में एक और भाग, चन्द राजवंश का भाग थ्री। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ भी कुछ प्रश्नों को हम देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, कुमाऊं के सिंहासन पर दो बार बैठने वाला चंद कौन सा था? तो कुमाऊं के सिंहासन पर दो बार बैठने वाला जो चंद था वो था मोहन चंद। मोहन चंद को हम कहते हैं कुमाऊं का हुमायूं, क्योंकि हुमायूं भी दो बार अपनी अपनी उम्र में, अपनी पूरी आयु काल में दो बार बैठा था सिंहासन पर। तो मोहन चंद दो बार बैठा कुमाऊं के सिंहासन पर। अगला प्रश्न, किस चंद को अनपढ़ राजा कहा जाता है? तो <clears throat> इनमें से जो सही आंसर है वो है कल्याण चंद्र फोर। तो कल्याण चंद्र फोर को अनपढ़ राजा इसलिए कहा जाता है कि एक ऐसा समय भी आया जबकि चंदों की राजगद्दी खाली हो गई, तो उनके पूर्वजों में से एक जो नेपाल भागे थे तो उनके वंशजों को उठा के लाया गया कल्याण चंद्र फोर के रूप में। तो वो पढ़ा लिखा नहीं था, इसलिए उसे कहते हैं अनपढ़ राजा। अगला प्रश्न, किस चंद ने गढ़वाल के राजा प्रदीप शाह से सहायता ली? तो गढ़वाल के जो सहायता राजा थे प्रदीप शाह, उनसे सहायता लेने वाला कर्ण चंद कौन सा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कल्याण चंद फोर। इस पर जब रोहिलों ने आक्रमण किया तो बचने के लिए इसने प्रदीप शाह से सहायता ली और प्रदीप शाह ने इसे सहायता दी भी। अगला प्रश्न, तल्ला महल और रंग महल का निर्माण किस चंद ने किया? तो हम देख चुके हैं कि रुद्रचंद ने किया था निर्माण मल्ला महल का, पर जो तल्ला महल है उसका निर्माण किया उद्योत चंद ने। उद्योत चंद एक चंदवंशीय राजा जिसने तल्ला महल और रंग महल का निर्माण किया। अगला प्रश्न, किस चंद ने जुए पर कर लगाया? तो कौन सा चंद शासक ऐसा था जिसने जुए पर कर लगाया? तो वह चंद शासक था जगत चंद। अगला प्रश्न, चंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो चंद वंश का अंतिम शासक था महेंद्र चंद, जो सत्रह सौ नब्बे में गोरखों से पराजित हुआ और यहाँ चंद वंश का इसके समय अंत हो गया। अगला प्रश्न, दुधौली का युद्ध कब हुआ? तो दुधौली का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था सत्रह सौ तीन में और ये हुआ था ज्ञानचंद सेकंड और फतेह शाह के मध्य। अगला प्रश्न, किस चंद के काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? तो कौन सा चंद ऐसा है जिसके समय काल को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो वो है जगत चंद। जगत चंद के काल को कहा जाता है कुमाऊं का स्वर्ण काल। इसी ने जुए पर भी टैक्स लगाया था। अगला प्रश्न, त्रिपुरा सुंदरी मंदिर का निर्माण किस चंद ने किया? तो त्रिपुरा सुंदरी का जो मंदिर है वो है अल्मोड़ा में, और इसका जो निर्माण किया वो किया उद्धोत चंद ने। अगला प्रश्न, कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक किस चंद को कहा जाता है? तो कुमाऊं में एक चंद ऐसा हुआ जिसको मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है उसकी नीतियों के लिए, तो वो है देवी चंद। अगला प्रश्न, बाज बहादुर चंद ने किस मुगल शासक का समकालीन था? बाज बहादुर जो चंद था वो किस मुगल शासक का समकालीन था? तो ऑप्शंस के हिसाब से वो समकालीन था शाहजहां का। अगला प्रश्न, कुमाऊं का बैरम खान किसे कहा जाता है? तो कुमाऊं का बैरम खान कहा जाता है शिवदेव जोशी को। यह इसलिए कहा जाता है जैसे बैरम खान अकबर का संरक्षक था, ऐसे ही शिवदेव जोशी भी संरक्षक था दीपचंद का।
अगला, किस शासक ने कुमाऊं में जजिया कर वसूल किया? तो एक ऐसा चंद शासक भी था जो कि मुगलों की नीतियों से इतना इंस्पायर था, मतलब उसकी दोस्ती इतनी अच्छी थी कि उसने कुमाऊं में भी जजिया कर वसूल किया था, वो था बाज बहादुर चंद। दीपचंद को गूँगा शासक किसने कहा? तो दीपचंद जो जिसका संरक्षक शिवदेव जोशी था उसको गूँगा शासक कहा गया है दीपचंद को, तो ये कहा था हैमिल्टन ने। अगला प्रश्न, सर्वाधिक स्वर्ण किस चंद के कोष में था? तो कौन सा चंद ऐसा था जिसके कोष में सर्वाधिक स्वर्ण था? तो इसका सही आंसर है जगत चंद, और जगत चंद के काल को ही कहते हैं कुमाऊं का स्वर्ण काल। अगला प्रश्न, किस शासक को बूढ़ा अत्याचारी शासक भी कहा जाता है? तो इनमें से एक शासक ऐसा था जिसने अपने बुढ़ापे के दौरान बहुत सारे अत्याचार किए, इसलिए उसको कहते थे बूढ़ा अत्याचारी शासक। तो इसका सही आंसर है बाज बहादुर चंद। अगला प्रश्न, बाज बहादुर ने तिब्बतियों पर कौन सा कर लगाया? तो केदार मान कैलाश मानसरोवर यात्रा के दौरान तिब्बती लोग यात्रियों को परेशान करते थे, तो बाज बहादुर चंद ने उस पर आक्रमण, उन पर आक्रमण किया और उन्हें परास्त किया। उन पर एक कर थोपा था, वो था सिरती कर। अगला प्रश्न, किस चंद को मिट्टी का महादेव कहा जाता है? तो इन इनमें से एक को कहा जाता है मिट्टी का महादेव, मतलब बस किसी काम का नहीं, तो वो थे शिवचंद। अगला प्रश्न, सुलेमान सिको ने किस चंद से शरण मांगी थी? तो जो मुगल शहजादा सुलेमान सिको भागकर उत्तराखंड आया तो उसको पहले गढ़वाल आने से पहले चंद दरबार में गया उसने और उन्होंने चंद से शरण मांगी, तो वो चंद था जिस चंद से शरण मांगी वो था बाज बहादुर चंद, लेकिन इन्होंने इसे शरण नहीं दी। अगला प्रश्न, इनमें से किस एक का निर्माण उद्योत चंद ने नहीं किया है? तो उद्योत चंद के समय बहुत सारी बहुत सारा निर्माण हुआ जिसमें से कुछ प्रमुख स्थल ये हैं। तो इनमें से कौन सा है जिसका निर्माण इसके समय नहीं हुआ है? तो बालेश्वर मंदिर का निर्माण, सोमेश्वर महादेव का निर्माण हुआ है, दस का छज्जा हुआ है, तल्ला महल का निर्माण हुआ है। तो जो बालेश्वर मंदिर है उसका निर्माण इसके समय नहीं हुआ। बालेश्वर मंदिर है आज के चंपावत में। अगला प्रश्न, गढ़वाल पर आक्रमण कर नंदा देवी की स्वर्ण प्रतिमा को कुमाऊं ले जाने वाला चंद था। तो गढ़वाल पर आक्रमण कर नंदा देवी की स्वर्ण प्रतिमा को कुमाऊं ले जाकर वहाँ स्थापित करने वाला चंद था। तो इसका सही आंसर है ज्ञानचंद सेकंड। तो ये थे हमारे आज के कुछ क्वेश्चंस।